हेलो फ्रेंट्स नमस्कार इससे हैं आप सभी स्वागत आपका हमारी चैनल पर जुड़ने के लिए तो आज की हमारी चरचा है आज की भागम भाग भरी जिंदी में बहुत कम बहुत क्या हम अपने से ही देख लेते कहां किसी के लिए टाइम मिलता है सारे लोग अपने महीं वीजी हैं और ऐसी लोग समाज में बहुत कम मिलते हैं जो आज में उनकी चर्चा मैंने का चलिए इन पर एक वीडियो बनाया जाए तो मैंने का इन पर चर्चा थोड़ी सी हो जाती है हमारे एटा जिले के रहने वाले हैं जुगंदर, राठो और तेराक तो उन पर मैं आज की चर्चा करना चाहती हूँ जो लोगों की हजारा नहर में कूत के लोगों की जान बचाते हैं अपनी जान की परवा किये बगेर और दूसरों लोगों की जान बचाती है बहुत सारे ऐसे किसे हैं कम से कम 400 से उपर उन्होंने लोगों की जान बचाई है तो ऐसे लोगों को देख के सेलूट और प्राउड फील होता है कि अपनी जान की परवा किये वगर हम वो दूसरों की जान बचा रहे हैं तो बहुत गरब फील होता है और अच्छा लगता है कि हमारे समाज में ऐसे लोग हैं जो निश्वार्त भाव से लोगों की सेवा करते हैं जान बचाना फ्रेंड्स बहुत बड़ा धरम है क्योंकि आप समझी सकते हैं कि इतनी गहरी और इतनी तेज धारा में बहने वाली जो हाजारा नहर है उसमें उन्होंने बताया बहुत सारे बच्चे उसमें खेलते खेलते मलब जम नहाने जाते हैं तो डूप जाते हैं और कितने सारे उनोंने उनके जो आर्टिकल हैं अकफार में चपे हुए हैं और सरकार की तरफ से उनको प्रसस्ती पत्र भी दिया हुआ है और उनको क्या बोलते हैं जब कुछ भी कारकर्म रहता है तो उनको सम्मान भी दिया जाता है और उन्होंने बहुत सारे फिर हमने पूछा वहिया आप जब उसमें चलांग लगाते हैं किसी को बचाने के लिए तो आपको डर नहीं लगता है तो वोले नहीं वैसे तो डर नहीं लगता था और अभी भी नहीं लगता है क्योंकि जब किसी की जान जा रही होती है तो फिर बस जब वो इंसान चीकता है चिलाता है तो बस हमें लगता है कि कैसे भी करके हम उसकी जान बचाएं और दूसरा हमारी दिमाग में कोई बाद नहीं आती है तो उन्होंने बताए कि अभी थोड़ा मेरे घरवाले मना करने लगे हैं क्योंकि वो उनको थोड़ा डल लगने हो गई है तो उनके जो भाई है यह जुगेंदर तैराग जी तो उनको अभी फैमिली वाले मना करते हैं कि आप थोड़ा सा मत जाया करो इन सब चीजों में से थोड़ा सा दूर रही है क्योंकि कल के लिए अगर आपको कुछ हो जाएगा तो हमारे परिवार का देखरे कौन करेगा क्योंकि जो वो उनके भाई थे उनकी डैथ हो गई है तो फिर जो उनकी फैमिली है उनकी पतनी है उनकी बच्चे है उनके पड़ाई लिखाई सारा खर्चा ये जुगेंदर भाई ही देख रहे हैं और इनकी पंचर की दुकान है पंचर और नास्ते की दुकान है त जब वो कंदे पे दो फैमली का भार आ जाए तो आज आप समझ सकते हैं कि इतनी महंगाई के दौर में एक दो फैमली को चलाना कितना मुश्किल होता है तो मैं सरकार से यही निवेदन करूंगी आप सभी मेरा वीडियो बनाने का माध्यम यही है कि सरकार तक हमारी बात पहु जो उनके एटा जिले के आसपास के हैं जो उनको सम्मानत करके ही बस उनको पत्र दे दिया और सम्मान कर दिया जो भी है क्या कभी आपने उनकी लाइप के बारे में जानने कोशिस की कि उनकी लाइप कैसी चल रही है जो लोगों की जान बचाते हैं उनका क्या चल रहा है य क्योंकि 400 से जादा लोगों की जान बचा चुके हैं तो हमारी सरकार को इस पर उनकी एलप करें मेरा मानना है मैं अपनी बिचारधारा बता रही हूं मुझे लगता है कि जो उनके वाई तैराक जो अब नहीं रहे हैं दो साल पहले मुझे लगता है कि उनकी जो वाईफ है उनकी कुछ न कुछ उनको गवर्मेंट जॉब दे देनी चाहिए ताकि उनका गुजारा चल सके उनकी बच्चों की पढ़ाई का खर्चा थोड़ा बहुत सरकार को उठा लेना चाहिए और जो आसपास के स्थानिया जो नेता लोग है उनको ये चीज पहुचानी चाहिए सरकार तक तो मैंने बोला जुगिंदर भाई से मेरी बात ही क्योंकि मेरे ये फेस्बुक फ्रेंड है तो मैंने पूछा कि भईया कोई मदद बोले नहीं कोई मदद नहीं बोले योगी जी भी आये थे एटा तो उनसे भी मुलाकात है उ पस हम लोग सेलफी और फोटो किछवाने में ही लग जाते हैं हम वहां तक उन लोगों की बात नहीं पहुंचा पाते हैं जो सच में हमें लोगों की मदद करनी चाहिए जो दूसरों की मदद करते हैं क्या हमारा फ़र्ज नहीं बनता है कि हम उपर तक उनकी बात पहुंचा करते हैं और यही मेरा उद्देश है कि सरकार तक ये बात पहुँचे और उनकी मदद की जाए जो भी है उनकी आर्थिक इस्तिती को देखते हुए और भाई से मैंने चर्चा कि भाई आपको कभी डर नहीं लगा कि आप जब नदी में पूच जाते हैं उसमें नहर में तो उन्होंने बताया कि एक बार मेरा सामना मगरमच्छ से हुआ तो डर तो लगता है कि सामने मगरमच्छ एक तो उपर से पान मानी में और मगरमच्छ दूसरा इंसान को भी बचाना है तो मौस से सामना करके दूसरे को निकालना हमारे फ्रेंड्स बहुत बड़ी बात है तो बस मैं यही बताना चाहा रही थी आप सभी को कि हमारे ऐसे जावाज लोग पड़े हुए हैं हमारे समाज में लेकिन बस हम उनको समानित करके छोड़ देते हैं हमें ऐसे लोगों का होसला बढ़ाना चाहिए उनकी हेल्प करनी चाहिए और उन्होंने यह भी बोला है कि जो जैसे कि जब लोग कूद रहे जब लोग कूद जाते हैं और उन्हों नये वता है कूदने का कारड़ दूसरा यह ग्रह कलेस बहुत होता है कुछ लोग तो नहर में कूदने के लिए आते हैं अपनी जानगवाने के लिए तो उन बहुत सारी लोगों को मैंने उनको बचाया तो फिर मैंने का कि जो लोग कूद जाते हैं तो आप जिसको बचाते हैं तो उनके गरवाले कभी आपसे मिलने के लिए आएं तो उन्हेंने बोले कि दो emli हैं जो आती जाती हैं और बाकी उन्हेंने बताएगी जो इंसान कूदने आया होता है वो खुद गरेख से और गड़ीवी और तंगी से परशान होता है तब भी वो कूदने आता है तो वो कोई help और वो सब्सम नहीं उन्हेंजे बताएग क आपने हमारे इंसान की जान बचाई और इस बज़े से जुड़े रहते हैं कि चलि और उन्होंने बताए कि उनको सम्मानित किया जाता है अच्छी बात है सम्मान देना चाहिए ऐसी लोगों का मानसमान करना चाहिए उनका होशला बढ़ाना चाहिए फ्रेंड समय और उनको थोड़ा ध्यान भी रखना चाहिए जैसे उन्होंने बताया कि जहांपर जहांपर वो अपने दुकान है उनकी तो वहाँ पर कोई भी ऐसा जब वो कूदते हैं नहर में तो कोई भी ऐसा साधन नहीं है कि कूदने के बाद में जब निकलें तो जो सुबदा हम उनको मिलनी चाहिए वो सब चीजें उनको कोई सुबदा वहां पर नहीं है तो सरकार को इस पर भी ध्यान देना चाहिए तो फ्रेंड्स जो जुगिंदर भाई जी है मैं उनको एक वर फिर से सलाम करती हूँ और उनकी फैमली को भी सलाम करती हूँ कि आप बहुत ही आपके लिए मैं इसको क्या बोलूँ कि आप बहुत ही महान इंसान हैं जो अपने घर के सदस को आप जान की बाजी लगा देते हैं भाई आप और सबकी अपने फैमली को ना देखते हुए फ्रेंट्स जब किसी का एक भाई चला जाए घर में हो लिए एक ही सदस हो घर चलाने वाला और वो सदस इतना जावाज ही बोलेंगे क्योंकि जब इंसानियत बोलेंगे फ्रेंट्स यह इंसानियत है जो सायद हर किसी के अंदर नहीं होती है उन्होंनों बताए जब कोई घर आवाले भी मना करने लगे हैं अभी कि अभी मत करो यह सवाब लेकिन उन्होंने बताएं कि जब कोई डूब रहा होता है तो आवाज आती है बचाओ बचाओ जो इस्तानिये लोग भी होते हैं कि बचाओ बचाओ जूगिंदर बचाओ तो मैं फटाक से कुछ भी ना देखते हुए मैं उसमें कूछ जाता हूं उनको बचाने के लिए तो यह इंसानियत ही है जो लोगों की इतनी हेल्प करते हैं उनको बचाते हैं तो भाई आपको बहुत-बहुत आप असली करती हैं कि आपको असली हीरो हैं हमारे समाज के जो लोगों की जान भचाते हैं यह तो हमारी असली हीरो हुए फ्रेंड्स जो अपनी जान sa chị परवा किये वगयर अगर दूसरों की जान बचाते हैं एक हमारे असली बॉडर पे हैं जो जिनकी वज़े से हम सुरच्छित हैं और दूसरे हमारे समाज में ऐसे लोग हैं जो लोगों की जान बचाते हैं जैसे हमारे जुगंदर भाई तेराग जी हैं तो ऐसे लोगों का हमें धन्वाद देना चाहिए कि निश्वार भाव से जो लोग सेवा कर रहे हमारे समाज में तो जुगंदर भाई जी आपको बहुत बहुत दनवाद और ऐसे ही अपने कार में लगे रही और मैं सरकार से बस यही निवेदन करती हूँ आप सभी से जो आपके एटा के स्तानिय नेता हैं वो उनको भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए आप पर कि आपकी जो बात है सरकार तक पहुंचाएं क्योंकि आपका भी दो फैमिली को आप समाल रहे हैं तो मेरा तो यही है कि जो आपकी भाई की वाइफ हैं उनको कुछ ना कुछ गवर्मेंट रोजगार मिल जाएं और उनके मेरा यही आज का टॉपिक था कि आप भी जाने जो गंदर भाई जी को जो लोगों की जान बचाते हैं तो फ्रेंट्स अगर मेरी बात अच्छी लगी हो और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा गादे राद खाने हो झाते हैं जावा जरूर का वीडियो बादे से रादेगी संगर करे झालूर करें जाने जाने हो ओंधी हो प्रेंगे तो फिसंग्तूर का तो रहे हो जाई।